स्वागत है आपका Weekly Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न।
हलवा समारोह निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित है? ए. स्वतंत्रता दिवस समारोह, बी. बजट तैयार करने की प्रक्रिया, सी. गणतंत्र दिवस समारोह, डी. राष्ट्रीय महिला दिवस। आंसर बी. बजट तैयार करने की प्रक्रिया। एक्सप्लेनेशन। अंतरिम केंद्रीय बजट 2024 के लिए बजट तैयारी प्रक्रिया के अंतिम चरण को चिन्हित करने वाला हलवा समारोह 24 जनवरी 2024 को नॉर्थ ब्लॉक में हुआ। अगला प्रश्न।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने हाल ही में किस राज्य में खोडलधाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी? A Gujarat, B Rajasthan, C Maharashtra, D Andhra Pradesh. Answer A Gujarat. Explanation. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया और गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने हाल ही में राजकोट में खोडलधाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी। इसका निर्माण श्री खोडलधाम ट्रस्ट राजकोट की ओर से किया जा रहा है। इससे पहले पीएम मोदी ने अस्पताल के शिलान्यास समारोह को वर्चुअली संबोधित किया था। अगला प्रश्न।
जनवरी 2024 में भारतीय वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट में किन देशों ने भाग लिया? ए. फ्रांस और चीन, बी. फ्रांस और अमेरिका, सी. फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात, डी. यूएसए और यूएई। आंसर सी. फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात। एक्सप्लेनेशन। भारतीय वायुसेना ने 23 जनवरी 2024 को अरब सागर के ऊपर फ्रांसीसी वायु और अंतरिक्ष बल और संयुक्त अरब अमीरात वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट का आयोजन किया। अगला प्रश्न।
सत्र 2022-23 के लिए बीसीसीआई अवार्ड 2024 में पॉली उमरगर अवार्ड किसने जीता? A Ravichandran Ashwin, B Shubman Gill, C Mohammed Shami, D Jasprit Bumrah. Answer B Shubman Gill. Explanation. BCCI पुरस्कार 2024 की घोषणा कर दी गई है। इस बार यह अवार्ड फंक्शन को हैदराबाद में आयोजित किया गया। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर पुरुष के लिए दिया जाने वाला पॉली उमरगर अवार्ड शुभमन गिल 2022-23, जसप्रीत बुमराह 2021-22, रविचंद्रन अश्विन 2020-21, मोहम्मद शमी 2019-20 ने जीता। यह अवार्ड शो चार साल बाद आयोजित किया गया। पिछली बार इसका आयोजन साल 2019 में किया गया था। अगला प्रश्न। इस वर्ष गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन है? A Joe Biden, B Abdel Fattah al Sisi, C Rishi Sunak, D Emmanuel Macron. Answer D Emmanuel Macron. Explanation. इस साल गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन कर्तव्य पथ पर गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल हो रहे हैं। ये छठा अवसर है जब किसी फ्रांसीसी नेता को मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया गया है।
गौरतलब है कि भारत इस वर्ष अपना पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। पिछले साल मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतह अल सीसी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे।
इस वर्ष गणतंत्र दिवस पर केंद्र सरकार कितने लोगों को जीवन रक्षा पदकों से सम्मानित करेगी? ए ग्यारह, बी इक्कीस, सी इकतीस, डी इकतालीस। आंसर सी इकतीस। एक्सप्लेनेशन इस वर्ष के गणतंत्र दिवस पर केंद्र सरकार 31 लोगों को जीवन रक्षा पदक से सम्मानित करेगी। इनमें से तीन लोगों को मरणोपरांत ये पुरस्कार प्रदान किया जा रहा है। गृह मंत्रालय के अनुसार इन अवार्ड्स में तीन को सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, सात को उत्तम जीवन रक्षा पदक और 21 व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक से सम्मानित किया जाएगा। अगला प्रश्न।
राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ए 24 जनवरी, बी 25 जनवरी, सी 26 जनवरी, डी 22 जनवरी। आंसर बी 25 जनवरी। एक्सप्लेनेशन राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रतिवर्ष 25 जनवरी को देश भर में मनाया जाता है। ये दिवस लोकतांत्रिक समाज में प्रत्येक वोट के महत्व को बताता है। ये दिवस चुनाव आयोग की स्थापना की इकसठवीं वर्षगांठ के अवसर पर 25 जनवरी 2011 को पहली बार मनाया गया था। साल 2024 में राष्ट्रीय मतदाता दिवस का theme nothing like voting, I vote for sure है। अगला प्रश्न।
किसने कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय की नई बिल्डिंग कौशल भवन का उद्घाटन किया? A Draupadi Murmu, B S Jaishankar, C Rajnath Singh, D Amit Shah. Answer A Draupadi Murmu. Explanation Bharat की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय की एक नई बिल्डिंग कौशल भवन का उद्घाटन किया। यह नई बिल्डिंग अत्याधुनिक बुनियादी ढांचे से सुसज्जित है। इस अवसर पर केंद्रीय शिक्षा, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी मौजूद थे। अगला प्रश्न।
केंद्रीय कैबिनेट ने हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ हुए एमओयू को मंजूरी दी है? A Nepal, B Bangladesh, C Bahrain, D Oman. Answer D Oman. Explanation केंद्रीय कैबिनेट ने हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए खाड़ी देश ओमान के साथ हुए एक सहमति पत्र एमओयू पर हुए हस्ताक्षर को मंजूरी दी है। यह एमओयू तीन साल की अवधि के लिए किया गया है। इसके तहत जी टू जी और बी टू बी दोनों ही तरह के द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाया जाएगा। अगला प्रश्न, किस भारतीय कंपनी को अमेरिकी स्वास्थ्य नियामक से जेनेरिक दवाओं के लिए मंजूरी मिली है? A Cipla limited, B Sun pharmaceutical, C Zydus, D Lupin. Answer C Zydus. Explanation Zydus life sciences को हाल ही में पोस्ट हर्पेटिक न्यूरल्जिया से संबंधित जेनेरिक दवा की मार्केटिंग के लिए अमेरिकी स्वास्थ्य नियामक यूएसएफडीए से अंतिम मंजूरी मिल गई है। इसके तहत कंपनी गेबापेंटिन टैबलेट का प्रोडक्शन और मार्केटिंग कर सकेगी। जायड्स गेबापेंटिन टैबलेट के लिए यह अधिकार हासिल करने वाली पहली भारतीय कंपनी है।
तीन ट्रिलियन का बाजार पूंजीकरण पार करने वाली दुनिया की दूसरी कंपनी कौन बनी है?
ए माइक्रोसॉफ्ट, B Tesla, C Apple, D TCS. Answer A Microsoft. Explanation दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट का बाजार पूंजीकरण 3 ट्रिलियन डॉलर को पार कर गया है। माइक्रोसॉफ्ट आईफोन निर्माता कंपनी एप्पल के बाद यह आंकड़ा छूने वाली दूसरी कंपनी है। फिलहाल एप्पल दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी है। अगला प्रश्न।
उस भारतीय क्रिकेटर का नाम क्या है जिसने 2023 में आईसीसी one day player of the year का पुरस्कार जीता? A Rohit Sharma, B Virat Kohli, C Hardik Pandya, D Shikhar Dhawan. Answer B Virat Kohli. Explanation Virat Kohli ने आईसीसी अवार्ड्स 2023 में one day men's player of the year का पुरस्कार जीता है। ये चौथी बार है जब उन्होंने ये सम्मान प्राप्त किया है, पहले 2012, 2017 और 2018 में। अगला प्रश्न।
हाल ही में किस देश की सरकार ने 22 जनवरी को अयोध्या राम दिवस घोषित किया है? ए साउथ अफ्रीका, बी रूस, C Canada, D Japan. Answer C Canada. Explanation Canada ने 22 जनवरी को अयोध्या राम दिवस घोषित करने का फैसला किया है। कनाडा की तीन नगर पालिकाओं ने 22 जनवरी को अयोध्या राम मंदिर दिवस घोषित किया है। अगला प्रश्न।
राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ए एक जनवरी, बी दस फरवरी, सी चौबीस जनवरी, डी पंद्रह अगस्त। आंसर सी चौबीस जनवरी। एक्सप्लेनेशन 24 जनवरी 1966 को इंदिरा गांधी ने महिला प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली थी, इसलिए 24 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य भारत में लड़कियों को सहायता और अवसर प्रदान करना है। अगला प्रश्न।
हाल ही में किसने मुक्केबाजी से संन्यास की घोषणा की है? A Lovlina Borgohain, B Nikhat Zareen, C Deepak Hooda, D Mary Kom. Answer D Mary Kom. Explanation Mary Kom ने अपनी उम्र का हवाला देते हुए संन्यास का ऐलान किया है। मैरी कॉम मुक्केबाजी इतिहास में छह वर्ल्ड चैंपियनशिप के खिताब पर कब्जा करने वाली पहली महिला मुक्केबाज हैं। पांच बार की एशियाई चैंपियन, 2014 एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला मुक्केबाज थी। हाल ही में केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? A Anuvadini, B Bharat translate, C Bhasha AI, D chat GPT दो दशमलव शून्य। आंसर ए अनुवादिनी। एक्सप्लेनेशन शिक्षा में बहुभाषावाद को बढ़ावा देने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम में केंद्र सरकार ने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित प्लेटफॉर्म अनुवादिनी ऐप पेश किया है। इस पहल के तहत विद्यालय और उच्च शिक्षा के अंतर्गत सभी पाठ्यक्रमों के लिए अध्ययन सामग्री संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भारतीय भाषाओं में डिजिटल रूप से उपलब्ध कराई जाएगी। अगला प्रश्न, कौन सा राज्य दुनिया में अपनी तरह की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित करेगा? A Uttar Pradesh, B Gujarat, C Madhya Pradesh, D Orissa.
Answer D Orissa. Explanation Odisha दुनिया में अपनी तरह की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित करेगा। सफारी की स्थापना मयूरभंज जिले के पास बारीपदा शहर में की जाएगी। मेलानिस्टिक टाइगर सफारी मयूरभंज में सिमिलिपाल टाइगर रिजर्व एसटीआर के पास होगी। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व दुनिया का एकमात्र बाघ निवास स्थान है जहां मेलेनिस्टिक बाघ हैं, जिनके शरीर पर चौड़ी काली धारियां होती हैं। अगला प्रश्न।
किस देश ने बच्चों के लिए मलेरिया के खिलाफ दुनिया का पहला नियमित टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया है? A Ghana, B Kenya, C Cameroon, D Nigeria. Answer C Cameroon. Explanation Cameroon ने बच्चों के लिए दुनिया का पहला प्रमुख मलेरिया वैक्सीन कार्यक्रम 22 जनवरी से शुरू किया है, जो इस बीमारी के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में एक महत्वपूर्ण कदम है, खासकर अफ्रीका में जहां मलेरिया से संबंधित लगभग पचानवे प्रतिशत मौतें होती हैं। अगला प्रश्न, प्रतिष्ठित Freedom of the City of London सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? A Aditi Mishra, B Ajit Kumar Mishra, C Ananya Mishra, D Arjun Mishra. Answer B Ajit Kumar Mishra. Explanation Bharat में जन्मे मशहूर वकील अजीत मिश्रा को विधि एवं सार्वजनिक जीवन में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रतिष्ठित Freedom of the City of London पुरस्कार से सम्मानित किया गया। UK India legal partnership UKILP के संस्थापक और अध्यक्ष मिश्रा को 23 जनवरी को ये पुरस्कार प्रदान किया गया। अगला प्रश्न, 2023 के लिए ICC T twenty international player of the year के रूप में किसे नामित किया गया? A Ishan Kishan, B Virat Kohli, C Surya Kumar Yadav, D Shubman Gill. Answer C Surya Kumar Yadav. Explanation लगातार दूसरे वर्ष भारत के टी ट्वेंटी खिलाड़ी सूर्यकुमार यादव को आईसीसी पुरुष T twenty international cricketer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। शॉट्स के अपने विविध मिश्रण के साथ सूर्यकुमार ने 2023 में 50 के औसत और 150 से अधिक के स्ट्राइक रेट के साथ अपना दबदबा बनाया।
किस राज्य सरकार ने हाल ही में सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत की है? A Punjab, B Uttar Pradesh, C Haryana, D Bihar. Answer A Punjab. Explanation Punjab की राज्य सरकार ने सड़क हादसों पर रोक लगाने के लिए सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत की है। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने जलंधर में इस फोर्स की शुरुआत की। इसके फोर्स के तहत 144 हाईटेक वाहन और 5000 कर्मचारी सड़क पर लोगों को सुरक्षा प्रदान करेंगे। मुख्यमंत्री मान ने कहा कि ये देश का पहला बल होगा जो सड़क सुरक्षा और यातायात प्रबंधन के लिए समर्पित होगा। अगला प्रश्न, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 का मेन सिंगल्स टाइटल किसने जीता? A Rohan Bopanna, B Daniil Medvedev, C Novak जोकोविच, D Jannik Sinner. Answer D Jannik Sinner. Explanation Italy के स्टार टेनिस खिलाड़ी जेनिक सिनर ने ऑस्ट्रेलियन ओपन का 2024 का मेन सिंगल्स टाइटल अपने नाम कर लिया है। फाइनल मैच में उन्होंने रूस के डैनियल मेदवेदेव को मात दी। सिनर ने सेमीफाइनल मैच में नोवाक जोकोविच को हराया था। सिनर ने 17.25 करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि जीती। साल 1976 के बाद पुरुष एकल स्लैम प्रतियोगिता जीतने वाले वह इटली के तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं। अरीना सबालेंका ने महिला एकल का खिताब जीता। अगला प्रश्न।
टाटा ने भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? A Boeing, B GE Aviation, C Airbus, D Lockheed Martin. Answer C Airbus. Explanation France की एरोस्पेस कंपनी एयरबस टाटा के साथ मिलकर भारत की पहली निजी हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन एफएएल स्थापित करेगी। एयरबस हेलीकॉप्टर्स ने नागरिक हेलीकॉप्टरों के लिए टाटा समूह के साथ साझेदारी की घोषणा की है। एयरबस और टाटा पहले से ही भारतीय वायुसेना को छप्पन विमानों की आपूर्ति के अनुबंध के तहत सी दो सौ पचानवे सैन्य परिवहन विमान के लिए वडोदरा में एक एफएएल स्थापित कर रहे हैं। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस महिला क्रिकेटर को यूपी पुलिस में डीएसपी के पद पर नियुक्त किया है? A Smriti Mandhana, B Deepti Sharma, C Poonam Yadav, D Harmanpreet Kaur. Answer B Deepti Sharma. Explanation भारतीय स्टार महिला क्रिकेटर दीप्ति शर्मा को यूपी पुलिस में डीएसपी के पद पर नियुक्त किया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ज्वाइनिंग लेटर के साथ दीप्ति शर्मा को तीन करोड़ का चेक भी प्रदान किया। आगरा के रहने वाली दीप्ति ने एशियन गेम्स में भारत को स्वर्ण पदक दिलाने में अहम भूमिका निभाई थी। दिसंबर 2023 में दीप्ति शर्मा पहली बार ICC player of the month का अवार्ड जीता था। अगला प्रश्न, भारतीय सेना संयुक्त सैन्य अभ्यास साडा तंसीक का आयोजन किस देश के साथ कर रही है? A Oman, B Bahrain, C Qatar, D Saudi Arab. Answer D Saudi Arab. Explanation Bharat Saudi Arab संयुक्त सैन्य अभ्यास साडा तंसीक के पहले संस्करण का आयोजन राजस्थान के महाजन में किया जा रहा है। यह एक्सरसाइज 29 जनवरी से 10 फरवरी 2024 तक आयोजित की जाएगी। 45 सैन्य कर्मियों वाली सऊदी अरब की टुकड़ी का प्रतिनिधित्व रॉयल सऊदी लैंड फोर्सेज द्वारा किया जा रहा है। 2024 में ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष युगल टेनिस चैंपियनशिप किस जोड़ी ने जीती? ए. सिमोन बोलेली और एंड्रिया वावासोरी, बी. रोहन बोपन्ना और मैट एबडेन, सी. रोहन बोपन्ना और Simone Bolelli, D. Matt Ebden और Andrea Vavassori. Answer B. Rohan Bopanna और मैट एबडेन। एक्सप्लेनेशन रोहन बोपन्ना और मैट एबडेन ने ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष युगल टेनिस चैंपियनशिप में एक टीम के रूप में अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब हासिल किया। 43 साल की उम्र में बोपन्ना पुरुष युगल में विश्व नंबर एक रैंकिंग हासिल करने वाले अब तक के सबसे उम्रदराज खिलाड़ी हैं। वह लिएंडर पेस, महेश भूपति और सानिया मिर्जा के साथ रैंकिंग में शीर्ष पर पहुंचने वाले चौथे भारतीय टेनिस खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न,
बीटिंग द रिट्रीट प्रत्येक वर्ष किस स्थान पर आयोजित की जाती है? ए. विजय चौक नई दिल्ली, बी. राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली, सी. इंडिया गेट नई Delhi, D. Lal Qila Delhi. Answer A. Vijay Chowk New Delhi. Explanation 29 January 2024 को बीटिंग द रिट्रीट समारोह ने नई दिल्ली के विजय चौक पर 75वें गणतंत्र दिवस समारोह के समापन को चिन्हित किया।
संगीतमय प्रदर्शन में भारतीय सेना, नौसेना, वायुसेना, दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सीएपीएफ के बैंड शामिल थे। अगला प्रश्न।
हाल ही में किसने नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली? A Jitan Ram Manjhi, B Rajendra Vishwanath Arlekar, C Nitish Kumar, D Vijay Kumar Chaudhary. Answer C Nitish Kumar. Explanation. JDU नेता नीतीश कुमार ने 28 जनवरी 2024 को नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। इनके साथ भाजपा के सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा ने डिप्टी सीएम की शपथ ली। अगला प्रश्न।
फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का अवार्ड किस फिल्म ने जीता? ए रॉकी और रानी की प्रेम कहानी, B Donkey, C Animal, D Twelfth Fail. Answer D Twelfth Fail. Explanation. Vidhu Vinod Chopra द्वारा निर्देशित फिल्म ट्वेल्थ फेल सर्वश्रेष्ठ फिल्म लोकप्रिय का अवार्ड अपने नाम किया। ये film IPS officer Manoj Kumar Sharma के जीवन पर आधारित है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का award Vidhu Vinod Chopra Twelfth Fail को मिला। वहीं सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्मफेयर अवार्ड रणबीर कपूर को फिल्म एनिमल के लिए दिया गया। अगला प्रश्न। हाल ही में पूर्वोत्तर भारत के पहले नेचुरोपैथी हॉस्पिटल की नींव कहाँ रखी गई? A Imphal, B Shillong, C Dibrugarh, D Guwahati. Answer C Dibrugarh. Explanation. Ayush मंत्री सर्बानंद सोनोवाल और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने पूर्वोत्तर में पहले योग और प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल नेचुरोपैथी हॉस्पिटल की नींव रखी। असम के डिब्रूगढ़ में सौ बिस्तरों वाले इस हॉस्पिटल की नींव रखी गई। इस हॉस्पिटल को लगभग 100 करोड़ रुपए के निवेश के साथ लगभग 15 एकड़ भूमि पर तैयार किया जा रहा है।